छो फ्रेंड्स आपों को करने चैनल में बहुत हो स्वावत्तन तो आज कर विडियों बहुत ही स्पेशल होने वाले है कि क्लास्टिंगे में में अगर मीनेजर्स की चर्ण सेट के साथ कुटेंगे में खेलूंगी अगर आपों को करने दिया अच्छा लगे तुसे तो दोस्तों यह मेरा किचन सेट और यह बहुत चोटा चोटा और क्यूट है और यह पिंक और वाइट कलर का है तो दोस्तों यहाँ पे दो प्लेट पिंक कलर के हैं और दो वाइट कलर के और यहाँ पे दो कॉप इस वाइट कलर के और दो कॉप पिंक कलर के और ये है आइस्पेन कप, और ये है ट्रीपोट, ये है कुकर और उसका डखकन, ये है ये है पैन और उसका डखकन, ये रोनी स्पुल्स है, और ये गैस, ये गैस सिलेंडर, ये है और ये है मिक्सर ब्राइंडर, हैना फिरना क्योत प्यारा चोटा सा तो आईए अब हम कुटिंग करते हैं तो दोस्तों यह एक्टिव को अपन आज हम इसी को बनाएंगे तो चलिए इसे कैजी से काट कर हमें बतन में डाल देते हैं तो पहले हम एक बतन को गैस पर चड़ा लेंगे और अब हम इसे काट लेना है तो अब हम इसे काट लेना है कैची से और चोटे बत्चे कैची से ना खेले वरना चोटे बत्चे को लग सकती है और आप किसी बड़े की मदद ले ले या फिर ममी की या फिर पापा की तो अब हमें पॉपकोन को डाल देना है तो डखकन को लिटा कर देंगे तो अब हमें गैस की आज को तेज कर देना है और हम दखकन को लटा करके लगा देंगे तो जब पॉपकोन पॉपकोन सिर्फ पटपट की आवाज आएगी जब वो पकेगा तब और जब वो बन जाएगा तब पटपट आवाज बन दो जाएगी पॉपकोन की और ये तीन मीनट में बनकर तयार हो जाता है तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है आप इसे फिल्म देखते समय खा सकते हैं या फिर काट्वन देखते समय आपको ऐसा लगएगा कि आप आपसे नहीं में होल में बैटके उच्छा देख रहे हैं तो अब हमें इस सप्रेट में निका लेना है आपको खाएं अब कि अचा माार आपको आपको खाएं की कइसा लगता है देश सकते हैं ये बहुत ये बने की तयार वह चेमा है और ये अब हमेंन还isто зап bntch मुमी आपी टेस कर के देखो न प्लीज वो नो गिर गया तो अगर आपको भी एप्यू पॉपकॉन खाना है तो आप अपने मुमी पापा से बोलिए कि वो आपको ये पैकेड लेके देदेंगे और मुमी से बोलेगा कि इसे बना दी तो ये जट पर बनके तयार हो जाता है जल्दी जल्दी और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है तो दोस्तों आपको ये वीडियो और ये प्रॉपकॉन अच्छा लगा तो इसे लाइक किजिए और सब्सक्राइब किजिए पैल आइकन प्रेस करना मद मुलेगा कोमेंट करना मद मुलेगा और ये वीडियो में आप लोगों के लिए लाते रहूँगी झाल झाल प्रेस्स हा ।